इनको बर्थडे पे हमेशा से गिफ्ट चाहिए था। अ, पिछले बर्थडे तक इनको लैपटॉप चाहिए था तो वो मैंने नहीं दिया तो फिर इस बर्थडे मुझे कार देनी पड़ी। एक बर्थडे और रुक जाती तो ये हेलीकॉप्टर मांग लेते मुझसे।
<laughs> So hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। जैसा कि मेरे ग्रैंड विटारा से इतने सब्सक्राइबर्स जुड़े हुए हैं, आप सबको पता है मैं डेल्टा वेरिएंट ओन करता हूँ, बट अभी तक मैंने खुद का ही ओनर्स review अपने चैनल पर शेयर करा है। बट जैसा कि आप देख सकते हो मेरे साथ है आज all new Grand Vitara automatic variant and Grand Vitara में आपको डेल्टा से ऑटोमेटिक की चॉइस मिलती है। तो ओनर आज हमारे साथ ज्वाइन होने वाले हैं उदित सर एंड उनकी वाइफ। इनसे आज सारे क्वेश्चंस पूछने वाले हैं कि यार ग्रैंड विटारा कैसे चॉइस बनी मिड सेगमेंट में इतने ऑप्शंस होने के बावजूद, क्या कुछ माइलेज दे रही है। सो आज हम इनसे सारे क्वेश्चंस क्लियर करने वाले हैं कि ग्रैंड विटारा चॉइस कैसे बनी, कैसा क्या इसका एक्सपीरियंस है, इतने कम टाइम में स्पेशली कैसे मिल गई। तो सारी बातें करने वाले हैं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। स्पेशली इन द ईयर 2023 आप एक मिड साइज एसयूवी लेने का प्लान कर रहे हो, स्पेशली ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ, तो ये कैसा ऑप्शन रहने वाली है वो भी हम एंड में आपको बताएंगे। So let's start the video. Sir and उनकी वाइफ पावनी मैम हमारे साथ ज्वाइन हो चुकी है। कैसे हो आप?
बढ़िया।
I am good.
सारे क्वेश्चंस आज इनसे पूछने वाले हैं। सबसे पहले तो यार व्यूअर्स के साथ ये शेयर करना, इस वेरिएंट की ऑन रोड प्राइस क्या पड़ी थी एंड ग्रैंड विटारा पर इतनी वेटिंग है तो ये गाड़ी अपने को इतने जल्दी कैसे मिल गई?
इसकी ऑन रोड प्राइस लगभग लगभग साढ़े पंद्रह लाख है और आ, इसकी वेटिंग हमने बुक कराई थी अक्टूबर में। तो हमको डीलर्स ने बोला था कि ये आपको अराउंड सिक्स मंथ्स की वेटिंग है, तो फेबररी के अराउंड आपको जल्दी से जल्दी हम ट्राई कर सकते हैं और फेबररी में मिलेगा।
हम्म।
तो हमने भी सोचा कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का न्यू मॉडल ही लेंगे ताकि लाइक हमको नए साल का प्रोडक्ट मिले, तो ऐसा हमारा प्लान था। देन फिर मेरा बर्थडे था नवंबर में, तो she said कि अपन जल्दी प्लान करते हैं और she wanted to give me like this in the gift. तो फिर हमने पंद्रह नवंबर के आसपास दो तीन डीलर्स को ट्राई किया और सभी ने बोला कि लाइक आप हमको बुक करो और then we we can try. तो लाइक लकीली हमको एक डीलर के पास उन्होंने ये बोला कि हमारे पास रेडी स्टॉक अवेलेबल है इन भोपाल। उन्होंने बोला कि दो तीन दिन में हम बुलवा के दे सकते हैं।
मेरा भी यही सजेशन है, आप तीन चार डीलरशिप्स पे बुक करके रखो, जहाँ जल्दी आ जाती है वहाँ से आप ले सकते हो। डिलीवरी की तो बात हो गई, मेन क्वेश्चन ये आता है मिड साइज एसयूवी में इतने सारे राइवल्स है, स्पेशली क्रेटा seltos इतने टाइम से इंडियन मार्केट में आपको कुशाक एंड टाइगन जैसे भी ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो ग्रैंड विटारा लेने के पीछे क्या स्टोरी रही है? बिकॉज इस गाड़ी को आपने टेस्ट ड्राइव भी नहीं लिया होगा,
टेस्ट ड्राइव पहले तो बुकिंग के टाइम नहीं मिला था, बट बाद में दो तीन जगह अवेलेबल हुआ था तो हमने टेस्ट ड्राइव किया था इसको।
तो मतलब क्या कुछ स्टोरी रही है कार लेने के पीछे?
आ, देखें, काफ़ी सारी कार्स हमने देखी, लाइक सबसे उसमें सबसे बेस्ट हमको लगी थी कुशाक। उसका लाइक पंच काफ़ी अच्छा था, सबसे बेस्ट इसका रोड प्रेजेंस ही लगा हमको। और हमको ऐसी गाड़ी चाहिए थी जो रोड पे कम से कम दिखे, लाइक हमको कोई डिफरेंट चाहिए था।
हम्म।
और फिर इसको चला के देखी तो ये कंपैरेटिव जो दूसरी सेगमेंट में कार्स है लगभग लगभग वैसी ही है।
बिल्ड क्वालिटी से रिलेटेड कुछ था क्या? जैसे कि स्कोडा एंड फोक्सवैगन की बात करें तो दोनों five star safety rated car है।
देखिए, इसको हमने जब बुक किया था तब तक स्कॉडा का कुछ ऐसा सेफ्टी रेटिंग नहीं आया था, बट वो काफ़ी प्रैक्टिकल कार नहीं लगती हमको, क्योंकि एक तो उसका एवरेज कम है, दूसरा लाइक वो उन लोगों के लिए जो एंथुजियास्ट है, like we wanted a family car, तो उसके लिए Creta, Seltos and Grand Vitara हमको बेस्ट चॉइस लग रहे थे।
हम्म।
अब ग्रैंड विटारा में भी हमको एक like we compare Toyota Hyryder also, उसमें हम फुल हाइब्रिड वर्जन देख रहे थे और इसमें विटारा में हम माइल्ड हाइब्रिड देख रहे थे क्योंकि इसमें मारुति का इंजन है और उसमें टोयोटा का इंजन है।
हम्म। यस।
सो we preferred कि जिसका जो इंजन है हम उसी कार के साथ जाएंगे और we wanted a base variant, तो फुल हाइब्रिड में उसमें एस वेरिएंट अवेलेबल था। सो ये दोनों कार्स हमने कंपेयर करी और ऑलमोस्ट फाइनलाइज करा था इनको हमने, बट उसमें थ्री सिलेंडर इंजन होने की वजह से उसमें नॉइज़ और वाइब्रेशंस काफ़ी ज़्यादा थे।
यस।
सो, मेरी प्रेफरेंस ये है कि मुझे लाइक साउंडलेस और स्मूथ कार चाहिए। सो, इसमें फोर सिलेंडर इंजन जो है वो काफ़ी रिफाइंड है और मतलब आप जब भी कार चलाते हैं आपको अंदर बिल्कुल भी साउंड नहीं आता है।
अभी भी मैं कंफ्यूज हो गया, मैंने बोला डेल्टा ऑटोमेटिक वेरिएंट है बट आवाज़ क्यों नहीं कर रहा।
हाँ।
मैं एक बार कंफ्यूज हो गया कि स्मार्ट हाइब्रिड है कि स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड।
हाँ, राइट
ये चीज़ तो है। और दूसरी चीज़ अगर राइवल्स की भी बात करें, Creta seltos, उनके ऑटोमेटिक गियर बॉक्स अठारह लाख तक चले जाते हैं।
राइट।
तो इसकी अपने को ऑन रोड प्राइस कितनी पड़ी?
आ, इसकी ये हमको 15.5 के अराउंड ऑन रोड प्राइस थी और इसमें हम जैसे हमने अलॉय व्हील्स एंड कुछ लाइक एक्सटेंडेड वारंटी लिए हैं, कुछ एसेसरीज आए हैं, तो उसके बाद हमको ये अराउंड सिक्स लाख टेन थाउजेंड की पड़ी।
अपने को अलॉयस कितनी प्राइसिंग में मिल गए?
आ, इसका फोर्टी फोर थाउजेंड कुछ का था और थोड़ा बहुत डिस्काउंट दिया उन्होंने, तो लाइक टेन परसेंट डिस्काउंट आप बोल सकते हैं।
तो अच्छी प्राइजेस में मिल गया बिकॉज मैंने पर्सनली फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ में लगवाए हैं।
हाँ राइट। हाँ राइट।
अब मेन चीज़ें आती है, जैसा कि ऑटोमेटिक गियर बॉक्स लिया तो क्या कुछ माइलेज दे रहा है सिटी ड्राइव में, बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में एंड हाईवेज पे?
देखिए, ऑटोमेटिक लेने का सबसे पहला मोटिव ये था कि we want comfort in driving, तो ऑटोमेटिक में वो चीज़ आपको मिलती है, आपको बार बार क्लच नहीं दबाना है, बार बार गियर चेंज नहीं करना है। अब इसके बाद माइलेज की बात करें तो ऑटोमेटिक का मतलब जैसा हमने सुना कि थोड़ा सा एवरेज मैनुअल से कम रहता है, स्टिल we wanted कि हमको ऑटोमेटिक ही चाहिए। अभी अगर मैं हाईवे ड्राइव की बात करूँ तो नाइनटीन ट्वेंटी के अराउंड है और सिटी ड्राइव में फिफ्टीन सिक्सटीन के अराउंड मिल जा रहा है, तो मोर देन सफिशिएंट है।
इतनी बड़ी गाड़ी है, चलाने का प्लेजर मिल रहा है तो यार माइलेज के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। स्पेशली कुशाक वगैरह देखे तो यार ये काफ़ी अच्छा माइलेज है उसके कंपैरिजन में।
Right right.
ये एसेसरी शोरूम से ही लगवाई या फिर कुछ after market?
Most of the accessory showroom से ही ली, like this garnish, then cladding and alloy wheels, then this garnish and this. और इसके अलावा
मेन चीज़ यार सिल्वर कलर पे जो रियर टेल लैम्प के जो इंसर्ट्स है ना, ये मुझे काफ़ी अपीलिंग लग रहे थे। एक चीज़ और पूछना चाहूँगा कि कलर चॉइस सिल्वर कैसे बनी, बिकॉज मुझे भी सिल्वर काफ़ी पसंद आया था बट मेरे टाइम पे अवेलेबल नहीं था।
देखिए, अगर मैं बात करूं कि ग्रैंड विटारा के सारे के सारे कलर्स काफ़ी अच्छे हैं, है ना, बट आप जब शोरूम जाते हैं तो एक लाइक इंडियन मेंटेलिटी क्या बोलती है, वाइट कलर इज सदाबहार। जनरली हमने बुक तो वाइट ही कराया था, बट जब हमने अवेलेबिलिटी चेक करी तो डीलर ने बोला कि सिल्वर अवेलेबल है। सिल्वर का लुक काफ़ी अपीलिंग था, तो we said yes we'll go with that.
Main ma'am की चॉइस थी क्या ग्रैंड विटारा?
Car देखना तो ब्रेजा से चालू करी थी, then we upgraded, और जब इस कार को देखने का तो she was impressed.
इस गाड़ी की रोड प्रेजेंस से एक्चुअली हम इम्प्रेस हुए। अ, इसके लुक्स बहुत अच्छे हैं और अ, इसका इंटीरियर बहुत अच्छा था। एक्चुअली ब्रेजा हमने ऑलमोस्ट सेलेक्ट कर ही ली थी एंड उसके बाद हमारा नेक्सा के शोरूम पे जाना हुआ, तो हमने ये सिल्वर वेरिएंट में ही वहाँ पर शोरूम पर रखी हुई देखी, तो बहुत अच्छी लगी इनको। एंड फिर हमने और एक्सप्लोर किया तो प्राइसिंग में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं था, जितना ज़्यादा मतलब सेगमेंट भी चेंज हो रहा था और लुक्स भी इसके और ज़्यादा एनहेंस थे, प्राइसिंग में थोड़ा ही फ़र्क था, तो फिर हमें लगा कि हम इस पे भी अपग्रेड कर सकते हैं, थोड़ा ही बजट और बढ़ रहा था।
यस, हाँ,
फाइनली हमने फिर यही लेने का डिसाइड किया। एंड uh, इसके अलावा हमने और भी ऑप्शंस एक्सप्लोर किए थे, साथ में ही मैं भी ड्राइव करती हूँ, तो उसके हिसाब से हमने कुशाक देखी थी, हमने वेन्यू चला के देखी थी, ब्रेजा एंड uh, हमने seltos देखी थी एंड Creta भी हमने देखी थी। तो
मैं मैं यही चीज़ पूछना चाहता था कि आप भी ड्राइव करते हो, मतलब दोनों ड्राइव करते हो क्या?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो कहीं ना कहीं ऑटोमेटिक गियर बॉक्स एक ज़्यादा बढ़िया रहता आपके लिए। अब मैं दोनों से पूछना चाहूँगा, जैसा कि पर्सनली मैं भी एक अगर हैचबैक से एसयूवी की ओर शिफ्ट हुआ तो इसके बोनेट का जजमेंट लेने में सिटी में स्पेशली बहुत ध्यान रखना पड़ता है।
हम्म,
तो सिटी एक्सपीरियंस की पहले बात करते हैं कि सिटी में क्या कुछ इश्यूज आए या कैसा क्या एक्सपीरियंस था सिटी में।
राइट।
देखिए, इसको हमने इनिशियली काफ़ी ज़्यादा टेस्ट ड्राइव कर लिया था, क्योंकि लाइक हम तो एक हमको अंदाज़ा हो गया था कि कैसे चलती है, और जैसे ये घर आई उसके बाद लगभग लगभग 200-300 किलोमीटर चलाने के बाद we became comfortable.
हम्म।
बहुत ज़्यादा ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि बोनट बड़ा है या साइज़ बड़ी है, मतलब इतना फील नहीं होता कि इतना बड़, बड़ी है कार चला रहे हैं।
थोड़ा सा एक चीज़ कहना चाहूँगी कि थोड़ा सा इसका टर्निंग रेडियस कम हो सकता था, थोड़ा सा हमको कभी-कभी इशू आता है। एक्चुअली हमारे पास डिज़ायर है एंड हमारे पास वैगन are है, तो कंपैरेटिवली वो छोटी है, ये बड़ी है, तो फिर थोड़ा सा टर्निंग रेडियस और इसका बेटर हो सकता था।
जैसे Creta और seltos से भी बड़ी गाड़ी है तो स्पेशली जैसे कि अब यहीं से हम टर्न करके जाएंगे ना तो वहाँ एक इशू बन सकता है।
हम्म।
ये बातें तो हो गई, अब कहीं आसपास का कौन सा लॉन्ग ड्राइव एक्सपीरियंस हुआ होगा क्या?
आ, मऊ तक ही गए हैं हम।
महू तक, मतलब अराउंड मेरे ख्याल से
हम्म।
53
150 किलोमीटर तक की ड्राइव होगी आना जाना।
हाँ, राइट, राइट।
तो ओवरऑल कैसा क्या एक्सपीरियंस रहा, कंफर्ट की बात करें, सस्पेंशन की बात करें, कैसी क्या ड्राइविंग एक्सपीरियंस रहा है?
जो ड्राइव थी उसमें हम हमारे पेरेंट्स के साथ गए थे, तो लाइक, अ, मैं, मेरी वाइफ, मेरी डॉटर, मेरे दोनों पेरेंट्स, तो हम पांच लोगों के साथ काफ़ी कंफर्टेबल था, मतलब और थकान भी बिल्कुल फील नहीं हुई, ऐसा लगा नहीं कि हमने लॉन्ग ड्राइव किया। तो काफ़ी काफ़ी अच्छा था, सस्पेंशन काफ़ी अच्छे हैं इसके।
थोड़ा सा इनको सीटिंग में प्रॉब्लम लगता है अ, कि एक हेल्दियर बॉडी के लिए थोड़ा सा और स्पेस होना चाहिए था। इनका थोड़ा सा फुट टच होते हैं तो सीट इनको थोड़ा सा नैरो लगता है।
कंफर्टेबल चाहिए।
हो सकता था।
एक चीज़ मैंने और एक्सपीरियंस करी कि रियर सीट में अगर कोई 6 फीट अपन सब एवरेज इंडियन है तो ऐसा कोई इशू नहीं है, बट ब्रीजा के कंपैरिजन में इसमें जो हेडरूम है ना काफ़ी कम लगा मुझे।
हम्म। हाँ, थोड़ा सा वो भी प्रॉब्लम है।
राइट।
कुछ कॉन्स जो लगते हो या कोई ग्रैंड विटारा लेने का प्लान कर रहा हो तो ये चीज़ें आने वाले वेरिएंट्स में कंपनी को इम्प्रूव कर देना चाहिए।
देखिए, फर्स्ट चीज़ तो जैसे बताई कि एक सीट थोड़ा ब्रॉड होना चाहिए था, लाइक मेरे जैसे हैवी वेट पर्सन के लिए थोड़ा एक कंफर्ट ज़्यादा रहता। अगर सेकंड नेगेटिव की बात करें तो इसका ऑटोमेटिक जो है वो और स्मूथ हो सकता था comparative to similar segment cars. Second negative की मैं बात करूं तो इसका ऑटोमेटिक गियर बॉक्स थोड़ा और स्मूथ हो सकता था comparative to others car in the segment.
बाकी एवरीथिंग इज़ फाइन.
कंक्लूजन की ओर बढ़ते हैं। जैसा कि मैं भी एक प्राउड ओनर हूँ ग्रैंड विटारा का, बिकॉज यार मैंने क्रेटा seltos सब चलाई है, जो इसको चलाने का फील है, और स्पेशली मैं एक लाइट फुट ड्राइवर हूँ तो मैं पावर एंथुसियास्ट नहीं हूँ, मुझे, मुझे पसंद है, बट जब खुद फ्यूल डलवाते हैं ना, एक प्रायोरिटी माइलेज बन जाती है अगर ज़्यादा रन होता है तो। ओवरऑल सेटिस्फाइड हो, कोई अगर ग्रैंड विटारा लेने का प्लान कर रहा है इन द ईयर 2023 तो उन्हें क्या सजेशन रहेगा आप दोनों का?
सेटिस्फैक्शन लेवल हमारा है, हम इसको देंगे 4.5 स्टार आउट ऑफ 5। अ, थोड़ा सा तो हर इसमें रहता ही है, मतलब कार्स तो सारी अच्छी हैं, जो भी इस सेगमेंट की कार है सब में कुछ ना कुछ खासियत है, कुछ ना कुछ अच्छा है सब में। तो ये हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बेस्ट फिट थी, इसलिए हमने ये ली। तो वो डिपेंड करता है कि आपको क्या चाहिए, अ, आप क्या लेने जा रहे हो, क्या पर्पस है आपका। तो माइलेज ऑफ कोर्स हमारे लिए भी मैटर करता था। मोस्टली हमारी सिटी ड्राइव है, हम लोग सिटी में ही ज़्यादा रन है हमारा, आउट ऑफ स्टेशन हम कम ही लेके जाते हैं। तो उस हिसाब से माइलेज देखा जाए तो इसका काफ़ी अच्छा है, साइज़ के हिसाब से काफ़ी अच्छा दे रही है सिटी में। तो वो भी एक पॉइंट था कि मारुति की है एंड एवरेज जो है उसका अच्छा।
मारुति रहता है तो एक ट्रस्ट तो आ ही जाता है, बिकॉज 1.5 लीटर का गियर बॉक्स काफ़ी इसका प्रूवन था,
राइट।
Right.
हाँ, एंड हमारे पास पहले भी जो दो कार्स हैं मारुति ही हैं, एंड हमने तीसरी भी मारुति ली, हम मारुति से शिफ्ट ही नहीं कर पा रहे हैं।
तो वो भी एक रीजन।
तो इंडियन मार्केट है तो Maruti is a trustworthy brand.
अच्छा।
दूसरा इसका रीसेल वैल्यू ट्रस्ट पे ही बिल्ड हुआ है, तो उस वजह से मारुति फर्स्ट प्रेफरेंस रहा।
हम्म।
बाकी के कंपैरिजन में बाकी ऑप्शंस थे लेकिन वो कट होते गए, फाइनली इन्होंने फिर मारुति पे ही <laughs> हमने फाइनल किया।
अच्छा,
हाँ जी, एंड uh, इनको बर्थडे पे हमेशा से गिफ्ट चाहिए था। uh, पिछले बर्थडे तक इनको लैपटॉप चाहिए था तो वो मैंने नहीं दिया, तो फिर इस बर्थडे मुझे कार देनी पड़ी। एक बर्थडे में और ए, एक बर्थडे और रुक जाती तो ये हेलीकॉप्टर मांग लेते मुझसे।
लैपटॉप से सीधे ग्रैंड विटारा की स्टोरी है। <laughs>
<laughs> तो फिर थोड़ा सा हमने अर्ली प्लान किया एंड लकीली हमें मिल भी गई। इनका ट्वेंटी थर्ड को बर्थडे था एंड uh, वो कुछ तिथि की वजह से हम सेम डे नहीं ले पाए, लेकिन हमने ट्वेंटी वन को पिक किया गाड़ी।
लाइक मेरा भी ऐसा था, मेरे कार लेने के बाद ही थोड़े टाइम बाद मेरा कांटेक्ट हुआ था इनसे। वो सब मतलब एक टाइम वाली बात रहती है, आना रहती है ना तो फिर उसी डेट पे आ जाती है, और इतना बढ़िया बर्थडे गिफ्ट आपको मिल चुका है।
नहीं, उसी डेट पे आ जाती है। हाँ जी। <laughs>
ऑल राइट गाइज, अब वीडियो को एंड करते हैं। Thank you Udit sir and ma'am अपना जेन्युइन एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। इन शॉर्ट बोलूँ तो देखो यार, कौन सी भी गाड़ी परफेक्ट नहीं होती, सबके अपने प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। अगर आपकी प्रायोरिटीज़ को ये कार मैच कर रही है, जैसा कि सर एंड मैम की प्रायोरिटीज़ को ये कार मैच कर रही थी, मेरा जो पर्पस था उसको वो मेरी कार फुलफिल कर रही थी, इसलिए ग्रैंड विटारा चॉइस बनी है। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो यहाँ तक देखिए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग कॉन्टेंट के साथ।